विस्किट्स टीवी मस्तिकी धारा रंग बिरंगी दुनिया ये है हमारा चानल हर उमर के बच्चों का प्यारा विस्किट्स टीवी गर्मियों के दिन थे और गर्मियों की छुट्टियां भी चल रही थी राहुल जोती एक शाम दोनों अपने घर के बाहर केल रहे थे तभी उनकी मम्मी ओ राहुल जोती जरा इधर आओ जल्दी से तभी राहुल और जोती अपने घर को चले आए जैसे ही राहुल जोती घर के अंदर आये और अपनी मम्मी को मुस्कुराते हुए देख कर बात ही कुछ ऐसी है तुम्हारी नानी का कोल आया था आज उन्होंने हमें बुलाया है चलो पैकिंग शुरू कर देते है नानानी के गाउं चलते है और इंजॉय करते है फिर क्या दूसरे दिन सुभे सब लोग जल्दी नानानी के गाउं के लिए निकल पड़े राहुल जोती का नानी का घर काफी खूबसूरत और छोटा सा गाउं था जहां सब खेती बाड़ी करते थे और प्यार से रहते थे राहुल जोती जैसे ही नाना नानी के घर पहुँचे तो उनके स्वागत के लिए नाना नानी तयार खड़े थे राहुल जोती को नाना नानी वोले राहुल जोती आजाओ हमारे पास को आजाओ फिर राहुल और जोती नाना नानी के पास जाकर उन से लिपट गए फिर खास नाना नानी की बनाई हुई स्वादिस्ट खाना खाकर राहुल जोती ने थोड़ी देर आराम किया और फिर दोनों अपने नाना नानी हाल का मजा लूटने के लिए तैयार हो गए ये लो तुम दोनों के लिए मैंने खास इमली का रस बनाया है इसे जल्दी से पीलो इसे गर्मी में पिया जाता है नानी की बनाई हुई इमली का रस पीकर तो राहुल जोती एक दम तरो ताजा हो गए फिर नानी जी ने आम के पेड़ पर एक बड़ा सा जूला टांगा राहुल जोती जूले पर बैठ गए और जूला जूलते जूलते हवा में बाते करने लग गए और फिर नाना जी के साथ घूमने चले गए और फिर रात हो गई फिर राहुल जोती नानी जी के साथ रात के खाने के लिए फिर घूम कर घर लोट आए नानी जी मैं आपके हाथों से खाऊंगा नानी मुझे भी किलाओ ना ये सुनका नानी जी हसने लगी ठीक है ठीक है मैं तुम दोनों को अपने हातों से किलाती हूँ फिर क्या राहुल जोती ने नानी के हाथ से पीट भर कर खाना खाया और खाना खाने के बाद सब लोग सोने की तैयारी करने लगे और फिर राहुल जोती को गर्मी महसूस होने लगी नानी जी घर के अंदर कितनी गर्मी मैसूस हो रही है, पंखा भी गरम हवा फैक रहा है, आपके घर में एसी भी नहीं है, हमें तो एसी की आदत है, अब तो हमें रात भर नींद नहीं आएगी यह सुनकर नाना नानी के साथ सब लोग हसने लगे, यह देकर राहूल और जोती ज़्यादा कन्फ्यूज हो गए आप सब हस क्यों रहे हो, हमने कुछ गलत क्या है दिया क्या ना बेटा ना, तुमने कुछ गलत नहीं कहा, छोटा सा तो हमारा गाउं है, हमारे पास एसी कैसे होगा बेटा लेकिन हमारे पास एक ऐसी जरूर है जो तुमारे शेहर में नहीं होगा नानी जीने फिर जाकर छट पर गद्दे बिछाए और सोने लग नानी हम भी आपके पास सोएगे हाँ हाँ तुम दोनों मेरे पास सो जाओ आओ सो जाओ फिर क्या खुले आसमान के नीचे थोड़ी हवा में राहुल और जोती आराम से नानी के पास सो गए और नानी से कहानिय सुनते सुनते दोनों को प्यारी नींद आ गई। तो बच्चों आपने इस वीडियो में देखा राहुल जोती का नानी का गई।